नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। आज की इस रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं हाल ही में बाबूलाल मरांडी के द्वारा दिए गए बयान को लेकर काफ़ी ज़्यादा चर्चा हो रही है। आखिर उन्होंने ऐसा क्या कहा है, उसी बारे में आज हम चर्चा करने जा रहे हैं। झारखंड में बांग्लादेशी घुसपैठियों को एक बार फिर से सियासत उनको लेकर गरमाई हुई है। पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने घुसपैठ के कारण पाकुड़ और साहिबगंज में बदलती डेमोग्राफी पर अपनी गहरी चिंता व्यक्त की है और उन्होंने NRC को लाने की बात कही है। उन्होंने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर से इसकी जानकारी दी है। बाबूलाल मरांडी ने कहा कि पाकुड़ और साहिबगंज में बहुत गंभीर हालत है, स्थिति चिंताजनक है, डेमोग्राफी बदलाव से आदिवासियों का अस्तित्व खतरे में है। बांग्लादेशी घुसपैठियों ने संताल परगना के पूरे इलाके को अपने जद में ले लिया है। झारखंड में भाजपा सरकार बनते ही इनके विरुद्ध निर्णायक लड़ाई लड़ी जाएगी और NRC लाकर इन्हें चुन चुन कर राज्य की सीमा से बाहर किया जाएगा। बांग्लादेश के घुसपैठियों के मुद्दे ने अब राष्ट्रीय मीडिया का ध्यान भी आकर्षित किया है। बाबूलाल मरांडी ने आगे कहा कि मैं लंबे समय से कह रहा हूं कि यह बहुत गंभीर समस्या है। हमें इस समस्या से जल्द से जल्द बाहर आने का और छुटकारा पाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, लेकिन दुर्भाग्य से कुछ लोग अपने राजनीतिक हितों के लिए इन घुसपैठियों को संरक्षण दे रहे हैं। जैसे ही बीजेपी सत्ता में आएगी वह NRC लेकर जरूर आएगी। पाकुड़ और साहिबगंज के दौरे के दौरान मीडिया से बात करते हुए बाबूलाल मरांडी ने हेमंत सोरेन सरकार पर सीधा हमला बोला है और कहा कि हमें जानकारी मिली है कांग्रेस और जेएमएम के संरक्षण में अपने वोट बैंक को बढ़ाने के लिए खासकर बांग्लादेशी घुसपैठियों को सरकारी जमीन बंदोबस्त करके पट्टा देना, फिर राशन कार्ड बनवा देते हैं, इस तरह झारखंड में प्रवेश करते हैं बांग्लादेशी। आइए अब आपको प्रॉपर बताते हैं कि किस तरह से बांग्लादेशी जो लोग हैं वो झारखंड में प्रवेश करते हैं। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बांग्लादेशी घुसपैठिया पश्चिम बंगाल के मोतीपुर के रास्ते मालदा आते हैं। वहां से कलियाचक होते हुए फरक्का मोड़ से सड़क को पार कर कर सीधे नया बस्ती राजमहल पहुंच जाते हैं। इस रास्ते में कोई चेक पोस्ट भी नहीं है, इसलिए बांग्लादेशी घुसपैठ को कोई रोकता टोकता भी नहीं है। वो बड़ी ही आसानी से बांग्लादेश छोड़कर पश्चिम बंगाल के रास्ते झारखंड में प्रवेश कर जाते हैं और आदिवासी आबादी में घुल मिल जाते हैं। इसका नतीजा ये हो रहा है कि साहिबगंज के कई गांव हिंदू आबादी अल्पसंख्यक और मुस्लिम आबादी बहुसंख्यक हो गई है।
ये तरह की इस तरह की उन्होंने समस्या अपने सामने रखी है और इस पर उन्होंने विपक्ष और सरकार दोनों से कहा है कि इस पर किसी तरह का एक्शन लिया जाए। उन्होंने जनता से वादा भी किया है कि जैसे ही बीजेपी सरकार आएगी, एनआरसी लेके आएगी ताकि इस समस्या को जड़ से मिटाया जा सके। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ। नमस्कार।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।